और एहम जानकरी लखिमपूर खेरी से सामना आ रही है जहाँ पर लखिमपूर खेरी के राजापुर मंडी में काउंटिंग लगातार जा रिए स्वक्त की बड़ी और एहम जानकरी साथ्वे रावंड में विचेपी प्रत्याशी अमन गिरी अब तक सबसे आगे रुजानों में चल रहे हैं तो बड़ी और एहम जानकारी लखिमपूर खीरी से जहां पर आपको बता दें अमन गिरी को कुल कि 59495 वोट मिलें कि सपा प्रत्याशी विनेतिवारी को 45700 कि से ज्यादा वोट प्राप्त हुए हैं और इसी के साथ आपको बता दें में बिजेपी सपा से 23716 वोटों से बड़त बनाए हुए हैं तो बड़ी और एहम जानकारी जहां पर उप्छुनाओ में अठारवे राउंड की चल रही मदगर्ना तो अठारवे राउंड की मदगर्णा जो है चल रही है स्वक्त की बड़ी और एहम जानकारी जहां पर कड़ी सुरक्षा के बीच मदगर्णा हो रही है तो कड़ी सुरक्षा ब्याउस्ताओं के बीच मदगर्णा हो रही है बिजेपी सपा से 23,716 वोटों से बड़त बनाये हुए है तो 33,716 वोटों से बड़त बनाये हुए है बड़ी और एहम जानकारी लाकिमपूर खीरी के राजापूर मंडी में काउंटिंग लगातार जारी है और इसी के साथ आपको बता दे की सतर्वे माफ किचे का सतरा राउंड में बिजेपी प्रतियाशी अमन ग्री सब सबसे आखे चल रहे हैं इस तर्वे राउंड में बिजेपी प्रतियाशी अमन ग्री सबसे आखे चल रहे हैं उन सत्रहजार चार्चानवे बोटों से जो हुने अभी तक मिले हैं और सब प्रतियाशी विने तिवारी 45,000 से अधिक वोट ने प्राप्त हुए है तो इस खबर पर और दिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समवादाता लकीम पुर खीरी से अनुच कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं अनुच जिस तरीके से लगातार सुवा से मदगर्णा जारी है तो अभी तक कितना प्रतिश्यत मददान हुआ है और उजहानों अनुच महीं बात कर ले सुरक्षा ब्यास्ता की तो सुरक्षा ब्यास्ता किस प्रकार की चाक्चोबंद वहां पर की गई है सुरक्षा ब्यास्ता के पिसे में बताना चाहूंगा कि यहां पर कल इस्टांग रूम के जिम्मेदारी अर्थ सेंग बलों के हाथों में शुक की गई थी और जिले के आलादिकारियों ने जिमेदारों ने पूरे जिले के फोर्श बुलवा करके यहां पर पूरी बिवस्था चार्ट शपंग की है जगे जगे पुलिस पार्टियां लगाई गी है और जो इसका मुख्य दौर है दौर पर भी वहां और सनिक बलों को तेनाद किया गया है चलिए अनुश बहुत बहुत धन्यवात हमारे साथ जुड़ने के लिए और यह तमाम जान करी है हमारे साथ साचा करने के लिए